नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है हनुमान जी के गायत्री मंत्र की क्या लाभ होते हैं, हनुमान जी की पूजा करने से जीवन में किस प्रकार की परेशानियों से हमें मुक्ति मिलती है। आप सभी जो है हनुमान जी के सेवक हैं, आप सभी जानते हैं कि श्री हनुमान जी अपने भक्तों पर कितनी कृपा रखते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसी मान्यता है कि मंगलवार का व्रत करने से या मंगलवार और शनिवार को श्री हनुमान जी की पूजा पाठ करने से आपके जीवन के सभी विघ्न जो है हर लेते हैं। परंतु क्या आप जानते हैं कि डेली अगर श्री हनुमान जी का गायत्री मंत्र पढ़ा जाए या सुना जाए, केवल सुनने मात्र से भी आपके मंगल ग्रह जो निर्बल हो चुके हैं या आपको बहुत कष्ट हो रहे हैं, शुभ फलों की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो आपके जीवन में आपको सभी कष्टों से राहत मिलती है। श्री हनुमान जी की पूजा से जो है आपको सम्मान, बल, साहस और यहाँ तक कि समाज में सम्मान की वृद्धि होती है, सुयोग संतान की प्राप्ति होती है। और ये जो उपासना होती है या जो पूजा पाठ होती है, जिनके घर में संतान का सुख उन्हें काफ़ी लंबे समय से प्राप्त नहीं हो रहा है, उन्हें भी बहुत ही जल्दी संतान सुख का जो फल है वो प्राप्त होता है। साथ ही साथ फल स्वरूप आपके सभी पाप मुक्ति प्राप्त होती है और साथ ही साथ भय से दूर होते हैं, भूत प्रेत बाधा से मुक्ति मिलती है, काली शक्तियों का दुष्प्रभाव से जो है आपको बचने के लिए सदैव जो है श्री हनुमान जी की पूजा आराधना करनी चाहिए। घर में अगर कोई कलेश चल रहा है, पितृदोष की समस्या है, तो भी आपके जीवन में आपको इन सभी कष्टों से राहत मिलती है। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए आप जो है व्रत करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, चालीसा का पाठ करते हैं। सबसे ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण माना जाता है वो होता है sunderkand. परंतु कई बार जो है हम इतना कुछ नहीं कर पाते हैं, तो इन सभी के लिए ज्योतिष शास्त्र में केवल और केवल छोटा सा श्री हनुमान जी का गायत्री मंत्र बताया गया है, जिसको नियमित सुनने से ही आपके जीवन के सभी पाप जो हैं दूर हो जाते हैं। पुरुषों से मैं कहूँगी कि आप जो है डेली इसका पाठ करें। दो लाइन का ये जो गायत्री मंत्र है, ये गायत्री मंत्र हम आपको आगे बता भी देंगे। इसके अलावा जो महिलाएं हैं वो केवल अपने घर में जो है सुने इस मंत्र को, इससे उनके जीवन में जो है सभी सुखों की प्राप्ति होगी, क्योंकि मंगल ग्रह जो है ज़मीनी सुख भी प्राप्त करवाता है। मंगल के द्वारा ही आपको आपके घर की इच्छाएं पूर्ण होती हैं, पुत्र की जो आपकी कामना होती है वो पूर्ण होती है। साथ ही साथ अगर आपको कोई सरकारी नौकरी भी चाहिए तो भी आपके मंगल का बलि होना बहुत आवश्यक होता है। तो कुंडली के माध्यम से भी देखा जाए तो भी बहुत ज़्यादा शुभ है, और अगर भय से मुक्ति के लिए देखा जाए, आपको कोई बाधा है या नज़र दोष लग गया है तो भी श्री हनुमान जी, क्योंकि कलयुग में साक्षात देवी देवताओं में जो है, मैं पिछले काफ़ी वीडियो में बता चुकी हूँ आपको, श्री हनुमान जी की आराधना को सर्वश्रेष्ठ बताया गया है, क्योंकि माँ काली की आराधना जो है काफ़ी हमें जो है शुद्धता के साथ करनी होती है, शुद्ध उच्चारण के साथ करनी होती है और काफ़ी उसमें जो है थोड़ी सी भी गलती होने पर जो है हमें कई बार उसका भुगतान जो है भुगतना पड़ता है। क्योंकि हम मनुष्य हैं, हमसे पाप भी होते हैं, हमसे पुण्य भी होते हैं, परंतु श्री राम के नाम लेते हुए अगर आप हनुमान जी का कोई भी आराधना करते हैं, केवल साफ सफाई का ध्यान रखना है, क्योंकि श्री हनुमान जी की आराधना में भी जो है साफ सफाई का बहुत महत्व होता है। तो केवल आप जो है नहा धोकर स्वच्छ कपड़े पहनकर जो है आपके घर में अगर चित्र है तो बहुत ही अच्छा है, चित्र नहीं है तो ईशान कोण में आप बैठ जाइए। ईशान कोण कोण अगर आपको नहीं पता है तो पूर्व दिशा का मुख करके, या आप क्योंकि साउथ जो कॉर्नर होता है, दक्षिण दिशा जो होती है वो श्री हनुमान जी के लिए बताई गई है, परंतु दक्षिण दिशा जो है कुछ ग्रहों के लिए बहुत फलदायी होती है और कुछ ग्रहों के लिए कहीं ना कहीं उनके जो दबाव होता है उनके मस्तिष्क पर बनाने लगता है। तो यहाँ पर हम सभी के लिए क्योंकि वीडियो बना रहे हैं तो आप सभी जो है पूर्वमुखी होकर इस मंत्र का जाप करें। आप मानस मंत्र भी कर सकते हैं, आप तेज़ आवाज़ में भी कर सकते हैं, आप जो है मन ही मन भी इसे दोहरा सकते हैं, परंतु चमड़े की कोई वस्तु आपके शरीर पे धारण ना हो, नॉनवेज का सेवन ना किया हो, अंडे का सेवन ना किया हो, तामसिक भोजन आपने सुबह सवेरे ना किया, सुबह के समय कर लीजिए नहा धोकर तो बहुत अच्छा रहता है। उसके बाद आपकी दिनचर्या की शुरुआत हो जाती है, फिर जैसे आपकी डेली रूटीन होती है आप वही करें। अगर घर में श्री राम जी का चित्र है तो बहुत ही शुभ रहेगा, नहीं हो तो अगर हो सके तो 11 बार श्री राम का नाम ले लें, क्योंकि ऐसा माना जाता है हनुमान जी की पूरा पूजा आराधना से पहले श्री राम जी का अगर नाम ले लिया जाए तो वो जो पूजा होती है विफल होने का चांस ही नहीं होता है। आपको वो पूजा जो है 110% फलदायी होती है और कोई त्रुटि हो भी जाती है आपसे, उच्चारण में हो जाती है, क्योंकि हम सभी की भाषा अलग होती है, कई बार हम पढ़ने में या जल्दी जल्दी बोलने में उच्चारण थोड़ा सा गलत कर देते हैं, तब भी जो उसका दूषित फल है नहीं लगता है और वो कहीं ना कहीं आपको जो है स्वर्गलोक की ही प्राप्ति करवाता है। आप अगर ये कार्य कर लेते हैं तो आपके जीवन में आपको कभी भी किसी भी दुख का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपको जो है बाधाओं से मुक्ति मिलेगी, क्योंकि हिंदू धर्म में भरपूर ज्ञान, ऊर्जा और सभी प्रकार के बल की प्राप्ति के लिए श्री हनुमान जी की पूजा आराधना बताई गई है। गायत्री मंत्र की उपासना आप सभी जानते हैं कि कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है हिंदू धर्मशास्त्र में। इसके साथ ही ज्ञान की शक्ति स्वरूप अगर आप वेदों की माता गायत्री के साथ, क्योंकि ये 24 देव शक्तियों के रूप में जीवन के जुड़े हुए अलग-अलग लक्ष्यों को प्राप्त करने की राह बताती हैं। गायत्री मंत्र जो है एक छोटा सा मंत्र नहीं है, इसकी शक्ति बहुत प्रबल है। इसके साथ में आप साक्षात हनुमान जी का गायत्री मंत्र अगर उच्चारण करने लग जाते हैं तो आपके जीवन में आपको केवल एक ही मंत्र जो है यश देता है, धन देता है, कामयाबी की राह बताता है। कई बार हमारा जो सिलेक्शन होता है एग्ज़ाम के समय में हमें बहुत आता है और यही बात मैंने सरकारी नौकरी की जो कामना करते हैं उनके लिए भी काफ़ी बार देखा है। होता क्या है, उनको घर में जो है सब कुछ पता होता है, याद भी बहुत कुछ होता है, परंतु जब वो एग्ज़ाम रूम में जाते हैं या कहीं पर जाते हैं तो वहाँ के वाइब्रेशंस के कारण या उनके अंदर के भय के कारण या उनका जो उस समय गोचर चल रहा होता है उसके कारण कई बार वो विफल हो जाते हैं, केवल कुछ नंबरों से ही जो है चीज़ों को छोड़ देते हैं। तो हनुमान जी की आराधना जब आप करते हैं, आप जो भी आराधना करते होंगे उन्होंने साक्षात अपने जीवन में अनुभव किया होगा कि हनुमान जी आपको कभी अकेला नहीं छोड़ते हैं। आप जहाँ जहाँ जाएंगे श्री हनुमान जी आपके साथ जाते हैं और उनका आशीर्वाद आप पर सदैव रहता है। तो जब भी आपको डर लगे, आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उनका नाम ले लीजिए, उन्हें याद कर लीजिए और कह दीजिए कि बाबा साहब अब आप ही की कृपा है, आपको मेरी नैया जो है पार लगानी है, श्री राम की कृपा दिलवाइए, या जो भी आपके शब्द होते हैं उनका उच्चारण कीजिए और आप कहिए। आप देखेंगे कि आपके जीवन में कोई भी कार्य कभी अटक ही नहीं सकता है। अगर आपको पुत्र की भी कामना करनी है या संतान सुख नहीं मिल रहा है तो आप कुंडली विशेषज्ञ को भी अगर दिखाएंगे तो आपकी कुंडली में जब जो ग्रह होते हैं वो पापग्रस्त हो जाते हैं या वो अस्त रहते हैं या उनका जो दूषित प्रभाव पड़ रहा होता है उनके कारण ही संतान सुख की प्राप्ति नहीं होती है। तो संतान सुख की जब प्राप्ति नहीं होती है उसका सबसे प्रमुख कारण जो है पितृदोष भी माना जाता है। इसके बारे में भी हम वीडियो पहले बना चुके हैं। तो पितृदोष की समस्या को अगर समाप्त करना हो तो साक्षात काली देवी की आराधना या दक्षिणावर्ती काली माँ के बीज मंत्रों का जाप करने से आपके दुखों का नाश होता है। उसके अलावा श्री हनुमान जी की उपासना करने से जीवन में कभी भी पितृदोष का सामना आपको नहीं करना पड़ता है, क्योंकि पितृदोष जो है श्री हनुमान जी की आराधना के बाद उससे मुक्ति मिलती है। शनि की साढ़े साती या ढैया या शनि की जब हमें परेशानी होती है, छोटी-छोटे जब हमें उनके दोष लगते हैं, शनि की कोई पीड़ा होती है, तब भी ज्योतिष शास्त्र में जो है श्री हनुमान जी की आराधना या पूजा जो है सबसे अचूक बताई गई है। ये जो है आपका कोई धन खर्च नहीं करवाती है, केवल इसमें आपकी भक्ति होनी चाहिए और साफ सफाई का पूरा पूरा ध्यान जो है आपको करना है। श्री हनुमान जी को लाल चंदन, लाल फूल, जने और श्रीफल जो नारियल होता है बहुत ही जो है प्रिय माना जाता है। अगर आप घर में अगर प्रसाद चढ़ा सकते हैं तो मैं कहूँगी गुड़ और चने या फिर केले का जो प्रसाद होता है या गुड़ के बने जो पकवान होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए। परंतु डेली अगर आप गायत्री मंत्र का जाप कर रहे हैं तो आप जो है सिर्फ मंगलवार और शनिवार का अगर ये नियम बना लेते हैं, या आप कभी मंदिर में जाते हैं, आपका जाना होता है आसपास कहीं मंदिर में, तो जीवन में अगर आपने मंगलवार या शनिवार दोनों में से एक दिन चुनकर अगर आपने ये नियम बना लिया कि आप डेली श्री हनुमान जी के गायत्री मंत्र का जाप कर रहे हैं, साथ ही साथ आप जो है मंगलवार को जाकर उनके दरबार में अर्जी लगा रहे हैं, रात की पूजा का जो आठ या नौ बजे का जो नियम होता है उस समय पर मैं सभी भक्तों से कहूँगी कि आपको अर्जी ज़रूर लगानी चाहिए, क्योंकि शाम का समय जो होता है जब आप उनकी आरती उनके मंदिर में जाकर सुनते हैं और वहाँ पर अपनी कमाई से कुछ भी भोग देते हैं, जैसे आपने केले दे दिए या आपने गुड़ चने का भोग लगा दिया या आपने एक लाल फूलों के जो गुलाब की माला होती केवल वही अगर आपने अर्पित कर दी है और भक्ति से आपने श्री राम का नाम ले लिया है, तो आपके जीवन में मैं कहती हूँ कि कभी भी कष्टों को आप जितने भी कष्ट हैं, आपके कोई भी कितने भी बड़े दूषित ग्रह बैठे हों आपकी कुंडली में, धीरे धीरे जो है वो सभी ग्रह जो है आपसे पीछा छोड़ने लगते हैं और आपके जीवन में आपको वो दूषित ग्रह ही मान सम्मान और यश की प्राप्ति करवाने लगते हैं। आप महीना भर ये कार्य करके देखिए, केवल शुद्धता का ध्यान रखिए, आप देखेंगे आपके जीवन में कोई भी पढ़ाई को लेकर या अगर आपको लगता है कि ज़मीन या घर घर को लेकर, संतान प्राप्ति को लेकर या भूत भूत बाधा जो होती है, कई बार जो है घर में नज़र दोष लग जाता है जिसके कारण व्यापार बंद हो जाता है, हम पर जो है कई बार बाधाएं आ जाती हैं, प्रेत बाधा आ जाती है, तो जिसके कारण हमारे घर में जो है बहुत ज़्यादा दुखों और झगड़े बहुत होने लगते हैं, मानसिक अशांति आने लगती है, घर के व्यक्ति बहुत बीमार होने लगते हैं। तो केवल आप जो है ये छोटा सा गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिए। महिलाओं से मैं कहूँगी कि आप जो है सुबह के समय पर घर पर ये लगा दें। अगर आपके जो साथी हैं, पुरुष जो हैं घर के, अगर वो अकेले भी अगर कार्य कर लेते हैं, अगर उन्होंने अकेले ने भी गायत्री मंत्र का जाप किया है, ग्यारह बार कर लें आप, तो संपूर्ण परिवार को इसका फल प्राप्त होता है। हनुमान जी की आराधना केवल एक ऐसी आराधना है जो अगर घर का एक व्यक्ति भी करता है तो उसके पूरे कुटुंब को और उसके पूरे परिवार को इसका फल प्राप्त होता है। तो आप ज़रूर करिए और श्री हनुमान जी की कृपा दृष्टि अपने जीवन में प्राप्त करिए। तो भाइयों और बहनों, इसी आशा के साथ हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे। जय माता दी दोस्तों।